Good evening to all of you, very good evening to all of you. Start करते हैं आज के सेशन को। एज you know that अभी हम लोग Thermodynamics को स्टडी कर रहे थे एंड Thermodynamics में हम लोग basic concept and zeroth law of Thermodynamics के ऊपर सारा थ्योरी भी देख चुके हैं और उससे रिलेटेड सभी तरह का क्वेश्चन हम लोग डील कर चुके हैं। चाहे मेरा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन रहे, वन लाइनर क्वेश्चन रहे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन रहे, और मैं क्वेश्चन का जो आप लोगों का कलेक्शन लाया था वो, वो जो क्वेश्चन था वो लगभग लगभग सारे आपका जेई एंड ए लेवल का क्वेश्चन मैं करवाया था। एसएससी का, आरआरबी का, आरआरबी में जेई का, आरआरबी में सीनियर सेक्शन इंजीनियर का, इसके अलावा अलग स्टेट में जैसे बिहार, एमपी वगैरह का एजे का और स्टेट लेवल का एजे का क्वेश्चन में करवाया था। बहुत अच्छा कलेक्शन था और वो काफी अच्छा सेशन भी रहा भी, काफी बच्चे आप लोग लाइव भी आए थे, ऑलमोस्ट मुझे लग रहा पचास तक लाइव थे बच्चे और काफी अच्छा आप लोगों ने अटेंड करा। यानी कि मैं ये पक्का बोल सकता हूँ कि जो भी बच्चा अच्छा से थ्योरी को पढ़ा है वो सारे बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है जीरोथ लॉ के ऊपर। Now in today's session we are going to start your first law of Thermodynamics. आज से हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को स्टार्ट कर रहे हैं एंड आज का हम लोग का टॉपिक रहने वाला है thermodynamic work, their types and work sign convention. ये हम लोग का फर्स्ट टॉपिक रहेगा। अगर इसको हम लोग क्लियर कर लेंगे तो हम लोग सेकंड टॉपिक को भी स्टार्ट करेंगे, बट फिलहाल in today session we are going to start thermodynamics work. क्या होता है आखिर मेरा Thermodynamics वर्क वो समझेंगे, फिर थर्मोडायनेमिक वर्क और कितने तरह का और वर्क होता है उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे, उन सभी के टाइप के बारे में, वर्क का टाइप के बारे में, एंड उसके बाद हम लोग देखेंगे वर्क का साइन कन्वेंशन, जैसे वर्क पॉजिटिव कब लिया जाता है, वर्क नेगेटिव कब लिया जाता है, वर्क आपका जीरो कब होता है, इन सब के बारे में समझेंगे। बिकॉज साइन कन्वेंशन से आपका जो न्यूमेरिकल्स बनता है ना वहां पे आपका ये हेल्प करता है। आपको क्वेश्चन में नहीं मेंशन रहेगा कि पॉजिटिव और नेगेटिव, आपको समझना है कि क्वेश्चन जो है ना वो वर्क को पॉजिटिव बोलना चाह रहा है फिर नेगेटिव बोलना चाह रहा है। तो इन सब के बारे में आज हम लोग स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Good evening to all of you. चलिए देखो, सबसे पहले जब मैं यहाँ पे बात करता हूं किसके बारे में, फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का, तो अभी तक आप लोग क्या जानते हैं सर? अभी तक हम लोग ये पढ़े हैं कि कोई भी अगर मेरा सिस्टम है, है ना, तो सिस्टम का कोई ना कोई प्रॉपर्टीज होगा, जैसे प्रेशर हो गया, डेंसिटी हो गया, है ना, वॉल्यूम हो गया, मास हो गया, these all are my property, ये सब का सब प्रॉपर्टी होता है। और जब इसमें हम लोग क्या करते हैं, हीट देते हैं या लेते हैं या वर्क करते हैं या वर्क मिलता है, तब इसके प्रॉपर्टीज में चेंज आता है। इसका प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, ये सभी में चेंज आता है जब इसे हीट लिया जाता है या दिया जाता है, फिर वर्क लिया जाता है या वर्क दिया जाता है। क्लियर? यानी कि अगर मैं बोल सकता हूं कि यहाँ पे एनर्जी का इंटरेक्शन होता है। इंटरेक्शन किसका होता है? एनर्जी का इंटरेक्शन देखते हैं, राइट। वो भी एनर्जी में कौन कौन सा एनर्जी सर? तो हम लोग बात करते हैं वर्क एनर्जी का एंड हीट एनर्जी का। यही दो एनर्जी के बारे में बात करें, या तो हम लोग हीट एनर्जी के बारे में बात करते हैं या फिर हम लोग वर्क एनर्जी के बारे में डिस्कस करते हैं। क्लियर? अच्छा, अगर मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूं सबसे पहले, आप देखो हम लोग को दोनों समझना है, हम लोग को यह भी समझना पड़ेगा कि आखिर हीट होता क्या है।
हीट का इंटरेक्शन होता कब है और हीट का इंटरेक्शन को हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे। और जो मैं आप लोग को प्रोसेस बताया था ना, जैसे आइसो वाला तीन था, आइसोबारिक, आइसोथर्मल, आइसोकोरिक, ठीक है, तो ये इसके अलावा कई सारा और भी प्रोसेस होता है, जैसे पॉलीट्रोपिक, एडियाबेटिक। तो उन सभी प्रोसेस में हीट का इंटरेक्शन को कैसे कैलकुलेट करेंगे और अलग-अलग प्रोसेस के लिए हीट का वैल्यू क्या क्या होता है, क्योंकि उसका आपको फॉर्मूला वहाँ पे निकालना पड़ेगा जो कि डेल क्यू इक्वल टू निकलेगा। डेल क्यू बिकॉज आपको पता है कि हीट एंड वर्क ये दोनों का दोनों क्या होता है, मेरा पाथ फंक्शन होता है, और पाथ फंक्शन को पॉइंट पे डिपेंड नहीं करता है, इसीलिए उसको डेल से लिखा जाता है, क्योंकि डेल डब्ल्यू इक्वल टू हम लोग W two minus W one नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि ये मेरा पॉइंट फंक्शन नहीं है, ये मेरा पाथ फंक्शन है, इसका एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन नहीं हो सकता है, इसलिए इसको डी नहीं लिखते हैं, डेल लिखते हैं, राइट। तो हम लोग को अलग-अलग प्रोसेस के लिए वर्क भी निकालना पड़ता है और हीट भी निकालना पड़ता है। फॉर नाउ अभी के लिए हम लोग समझेंगे सबसे पहले कि आखिर वर्क होता क्या है। अभी तक हम लोग बचपन में एट नाइन टेन में एटलीस्ट आप लोग ये तो जानते होंगे कि वर्क जहाँ डिस्प्लेसमेंट होगा तब जाके वर्क होता, अदरवाइज वर्क तो होगा नहीं। वाई? बिकॉज मुझे वर्क इक्वल टू क्या पता है, वर्क इक्वल टू होता है मेरा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ये सबको पता होगा, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होगा तब जाके मेरा वर्क होगा। तो जहाँ डिस्प्लेसमेंट होगा तब जाके मेरा वर्क होगा। क्लियर? कोई भी अगर बॉडी इस तरह से कोई एक ऑब्जेक्ट है जिसका सपोज कर लो पाइप पांच केजी का मास का है, इसमें जैसे मैंने फोर्स अप्लाई करा, फोर्स अप्लाई करा लेकिन इसका डिस्प्लेसमेंट होगा तब वर्क डन कैलकुलेट होगा। मान लो ये बॉडी यहाँ तक चल गया, अब यहाँ तक आ गया तो इसके बीच में समथिंग मान लो कुछ भी मीटर से आप बात करेंगे तो 10 मीटर का डिस्टेंस कवर किया, तो हाँ ये डिस्प्लेसमेंट किया यानी कि वर्क डन होगा। लेकिन फोर्स अप्लाई किया लेकिन बॉडी मूव ही नहीं किया ना, बॉडी वहीं का वहीं है, तो फिजिक्स के टर्म पे हम लोग उसको काम नहीं मानते। जैसे कि कोई कुली है, कोई कुली है वो अपने सिर पे क्या कर रहा है, एक मान लो टक टोकरी में या फिर कोई बैग पकड़े हुए है, लेकिन वो अगर स्टेटिक पोजीशन पे है यानी कि वो अगर रुका हुआ है, कैसा है, रुका हुआ है, वो चल फिर नहीं रहा है, तो भले वो देखो एक तरह से कुछ देर बाद वो थक जाएगा। सुबह से शाम तक अगर आप अच्छा खासा वेट लेके खड़ा रहोगे दो चार घंटा तो आप थकान होगा, यानी एक तरह से आपने काम तो करा है, लेकिन फिजिक्स में या बोलो इंजीनियरिंग में एक तरह से फिजिक्स ही आ जाता है, हम लोग उसको काम नहीं मानते। हम लोग काम कब मानेंगे, वर्क कब मानेंगे, जब वो मेरा डिस्प्लेसमेंट करेगा, जब मेरा दूरी तय करेगा। दैट्स वाई फोर्स के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट का होना बहुत जरूरी है। अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया ना तो फोर्स कितना लगाओगे, फोर्स इंटू जीरो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा और वर्क आपका शून्य निकल आएगा, वर्क आपका जीरो हो जाएगा। दैट्स वाई जब हम लोग वर्क को यहाँ पे डिफाइन करेंगे तो सबसे पहले जानना यह जरूरी है कि डिस्प्लेसमेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है वर्क के लिए। नाउ अब हम लोग बात करते हैं, ठीक है सर, हम लोग तो फिजिक्स के टर्म पे जानते हैं कि work equal to force into displacement, but sir in case of thermodynamic work, अगर हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में वर्क को डिफाइन करेंगे तो कैसे डेफिनेशन इसका लिख सकते हैं, क्योंकि डेफिनेशन के ऊपर भी क्वेश्चन आता है जैसे कि आपको पता है। तो देखो कैसे लिख सकते हैं, work should cross the boundary और पहला, दूसरा वर्क इज इन ट्रांजिट, अभी डेफिनेशन नहीं मैं बता रहा हूं, अभी पहले कुछ जानो चाहिए। और थर्ड नंबर में it is a boundary phenomena. अब सर इन तीनों का क्या मतलब हुआ मैं समझाता हूं। देखो पहला क्या कहा गया, इन तीनों से क्वेश्चन बनता है इसलिए तीनों को नोट डाउन। मेरा ईच एंड एवरी लाइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ईच एंड एवरी लाइन से क्वेश्चन बनता है, ये आप देखे होंगे, और जो बच्चा गलती करेगा फिर वो क्वेश्चन नहीं लगा पाएगा। तो चीजों को बहुत ही, क्योंकि यहाँ पे कोई बुक नहीं है और कोई नोट्स नहीं है कि बहुत सारा आलतू फालतू चीजें लिखा हुआ है, इसमें से कुछ कुछ चीज याद रखना है। मैं यहाँ पे जो है ना, जो आलतू फालतू चीजें उसको हटा दिया हूं, मैं यहाँ पे इतना ही लिखा हूं जिससे आप लोग को नोट्स कम मिले, लेकिन जितना मिले हर एक लाइन से क्वेश्चन बने। तो हर एक लाइन से क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपको पूछा गया है और कहीं ना कोई क्वेश्चन बनता है वेरियस एग्जाम्स में, राइट। सबसे पहले क्या कहा, कहा गया, work should cross the boundary, यानी कि बाउंड्री याद होगा कि दिस इज माय सिस्टम और दिस इज माय सराउंडिंग, और ये सराउंडिंग को जो दोनों को अलग करा that is your boundary. Boundary को एक काम करता हूं मैं ब्लैक से घेर देता हूं, तो ये हो गया क्या मेरा boundary, this is your boundary. Boundary को ना जो सिस्टम और सराउंडिंग को अलग करता है। तो जैसे मैं अगर बोल रहा हूं कि वर्क कब कैलकुलेट करेंगे, जब जो भी मेरा वर्क रहेगा ना वो मेरा क्रॉस करेगा बाउंड्री को, यानी कि सिस्टम से बाहर आएगा सराउंडिंग में या फिर सराउंडिंग से सिस्टम में जाएगा, तब जाकर उसको आपको माना जाएगा कि वर्क कर रहा है। क्योंकि समझो ना, अगर बाउंड्री को क्रॉस कर रहा है उसका मतलब डिस्प्लेसमेंट कर रहा है, ये जो आ रहा जा रहा है इसका मतलब ये क्या दिखा रहा है, ये डिस्प्लेसमेंट को दिखा रहा है। किसको दिखा रहा है मेरा, डिस्प्लेसमेंट को दिखा रहा है, विस्थापन को दिखा रहा है। क्लियर? तो पहला चीज ये चीज है कि हम लोग वर्क को कब मानेंगे, कब कैलकुलेट करेंगे या कब कंसिडर करेंगे कि ये थर्मोडायनेमिक वर्क हुआ है, when there is a cross of boundary, cross boundary हुआ तब जाके मानेंगे। सेकंड चीज, work is in transit. Transit का मतलब क्या है कि वो स्टेटिक नहीं रहना, मूवमेंट करते रहना। तो एक दूसरा टर्म भी लिखा जाता है, वही बात है कि बाउंड्री को क्रॉस कर रहा है और सराउंडिंग में जा रहा है या फिर बाउंड्री को क्रॉस करके सिस्टम में आ रहा है, तो वो ट्रांजिट फॉर्म में है, मोशन कर रहा है, तो इसलिए इसको इस फॉर्म में, लेकिन हाँ इस फॉर्म में कभी कभार लिखा जाता है कि boundary is in static, dynamic, transit, है ना, डायनेमिक। लेकिन आपको समझना चाहिए कि क्या बोलना चाहिए, या तो डायनेमिक बोलेगा तो नहीं होगा, बाउंड्री को क्रॉस होना चाहिए। हो सकता है कि सिस्टम के अंदर ही घूम रहा तो नहीं। जैसे कि आप मेरा बात समझना, इस चीज को कैसे समझोगे सर, सिस्टम के अंदर मतलब कैसे नहीं वर्क कराएगा, मैं आपको समझा रहा हूं। सपोज करो आप बहुत अच्छा इंजीनियर बन जाओगे आगे चलकर, अभी मान लो जॉब के लिए आप पढ़ रहे हो, एक टाइम ऐसा आएगा कि भाई अभी आपको फिनेंशियल स्ट्रांग होना है, राइट, आपको फिनेंशियल इंडिपेंडेंट होना है, एक सेकंड, हाँ, तो अभी आप लोग को फिनेंशियल इंडिपेंडेंट होना है। जब आप फिनेंशियल इंडिपेंडेंट हो जाओगे, अपने पैरों में खड़े हो जाओगे और फिर आपको फिनेंशियल मतलब पैसा का दिक्कत नहीं होगा लाइफ में, तब उसके बाद तो कोई चीज करोगे ना वो अपने इंटरेस्ट के लिए करोगे, अपने एजुकेशन के लिए, फिर अपने ज्ञान को वृद्धि के लिए करोगे। और मान लो आप कोई अच्छा जगह चल जाते हो और आप और रिसर्च वगैरह करते हो और आपने कोई ऐसा मशीन बनाया है ना, कोई ऐसा मशीन बनाओगे ना जो आप बोलोगे सर ऐसा मैं मशीन बनाया हूँ जो एक सिटी को ना कम से कम 30 दिन तक, 30 डे तक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सकता है, इतना बड़ा मशीन में इतना अच्छा मशीन बनाया हो, इस मशीन को अगर चार्ज कर लिया जाए तो इससे 30 डे तक हम लोग फ्री में 30 डे तक इलेक्ट्रिसिटी कंटिन्यूअस दे सकते हैं। वेरी नाइस। लेकिन आप इसको ना कभी भी घर के बाहर लाए हुए नहीं, जो आपका घर है उसके बाहर किसी को दिखाओगे नहीं। तो आप बताओ क्या इसको हम लोग ये जो काम करता है, जो आप बोल रहे हो कि ये काम करेगा, वर्क करेगा, कितना वर्क करेगा, 30 डे तक कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिसिटी देगा, क्या वर्क कहा जाएगा? नहीं, वर्क हम लोग जीरो बोलेंगे। क्यों? आपने कभी दुनिया को दिखाया ही नहीं, बस अपने घर के अंदर ही रखा। जैसे वही बात है कि आप, आप कोई आपके मम्मी बोलेंगे या पापा बोलेंगे कि पता है मेरे जो पापा थे ना वो करोड़पति थे, इतना पैसा था ना, तो बोले पापा फिर काहे हम लोग इतना स्ट्रगल कर रहे हैं? तो बोले लेकिन बेटा वो ना कहीं पे पता नहीं गुप्त धन है, कहीं पे छुपा हुआ है, पता नहीं कहाँ पे है, तो उस पैसा का क्या ही फायदा। वैसे तो कोई भी बोल सकता है कि मैं भी अंबानी का फैमिली से हूँ, मेरे पास भी बहुत पैसा था, करोड़ में था, बट अभी नहीं है, पता नहीं कहाँ है, तो वो वही वाली बात है। तो सेम चीजें मशीन आपने बनाया, जब तक आप बाउंड्री को यानी घर को बाहर नहीं करोगे तब तक वो काम नहीं कराएगा। सेम कहा जा रहा है, इसीलिए कहा गया बाउंड्री फेनोमिना और ट्रांजिट, समझ गए ना। अच्छा, और थर्ड इसी को और उस तीसरा चीज में कहा जाता है it's a boundary phenomena, direct कहा देगा बाउंड्री फेनोमिना, फिर क्रॉस दी बाउंड्री, तो ये तीन चीज कहा जाता है वर्क के लिए, ठीक है। सेम वही चीज यहाँ पे समझाया गया था कि वर्क क्रॉस करना चाहिए बाउंड्री को, क्लियर। अच्छा, अब बात करते हैं और कुछ बेसिक का, जैसे वर्क का सर यूनिट क्या आ जाता है, तो you know that work is a form of energy, work is a form of energy. तो जो एनर्जी का यूनिट होता है वही वर्क का होता है, दोनों का पता है आपको होता है ये सेम है, है ना। एनर्जी को भी जूल से देखा जाता है और वर्क को भी जूल से हम लोग कैलकुलेट करते हैं, क्लियर, ठीक है। तो और यहाँ पे जूल या किलो जूल भी कहा जाता है, या तो जूल बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं, किलो जूल भी बोलते हैं। और ऐसे भी अगर आप देखना चाहोगे वर्क इक्वल टू, तो क्या हो जाता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स का हो जाता है मेरा न्यूटन और डिस्प्लेसमेंट का हो जाता है मेरा मीटर, तो न्यूटन मीटर भी कह सकते हैं या फिर कभी कभार हम लोग किलो न्यूटन मीटर भी कहते हैं। उसी तरह या तो जूल बोलते हैं, इसी न्यूटन मीटर को हम लोग जूल बोलते हैं, ध्यान देना, इसी न्यूटन मीटर को क्या कहते हैं हम लोग, जूल कहते हैं, या फिर किलो न्यूटन मीटर को क्या कहेंगे, किलो जूल कह देते हैं। तो दोनों यूनिट आपका हो सकता है, क्लियर। अच्छा, और यहीं से अगर कोई बोले कि सर पावर क्या, तो basically power is nothing but the work done per unit time, मतलब आप जो काम कर रहे हो कितना टाइम पे कर रहे हो, एक पर्टिकुलर टाइम, कि मैंने एक दीवार को खड़ा किया 10 सेकंड पे, 4 सेकंड पे, तो पर यूनिट टाइम के बेसिस में जब कर, जज करते हैं ना तो पावर हो जाता है कि काम आप कितना समय भी किए, तो वो हो जाता है। फिर या तो जूल पर सेकंड ले लेते हैं, है ना, तो जूल पर सेकंड में हो जाता है मेरा वाट, या फिर जैसे मैंने यहाँ कहा था किलो जूल लेके चलेंगे, तो अगर आप ले लोगे किलो जूल पर सेकंड तो फिर हो जाता मेरा किलो वाट। और इसी का फिर बड़ा यूनिट होता है हॉर्स पावर, क्या हो जाता है, हॉर्स पावर हो जाता है, क्लियर। अच्छा ठीक है, इतना समझ गए। उसी तरह समटाइम क्या करते हैं हम लोग वर्क को मास के बेसिस पे जज करते हैं कि इतना गैस था, क्योंकि गैस का कुछ ना कुछ मास होगा।
एक लीटर, दस लीटर, चार केजी, पाँच केजी मास के बेसिस पे होगा। तो मास के बेसिस पे अगर जज करते हैं तो फिर इसको हम लोग लेते हैं किलो जूल पर केजी में। इसीलिए इन Thermodynamics हम लोग केवल केजी के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। जैसे हीट का हम लोग जब भी बताएँगे ना कि हीट कितना है तो 30 किलो जूल पर केजी हम लोग ऐसे लेके चलेंगे पर केजी। तो पर केजी मतलब क्या किया, एक तो आप समझ जाना कि इसको क्या करा गया है। आप यहाँ पे थोड़ा बहुत दिमाग जो बच्चे लगाएँगे ना, वो थोड़ा बहुत दिमाग, सर जी पर केजी मतलब ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी बन गया, बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि क्यू जो है ये तो मेरा हीट है, और हीट क्या है, heat is a form of energy, तो एक तरह से ये एनर्जी है। और आपको मैं बताया था कि all energy are extensive property, जो कि मेरा डिपेंड करता है मास पे। क्या करता है? डिपेंड करता है ऑन मास। और इन Thermodynamics हम लोग क्या लेते हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टी लेते हैं, मास को नहीं जज करते हैं, तो डिवाइड करना पड़ा मास को, यानी कि क्यू को हम लोग क्या किए, मास से डिवाइड करके इसको छोटा क्यू बना दिए। तो बेसिकली अगर मैं आपको बोलूँगा कि 30 किलो जूल पर केजी है, इसका मतलब पता है कौन सा क्यू है, ये बात कर रहा छोटा क्यू का, बड़ा क्यू नहीं है, क्योंकि ये मेरा है क्या, intensive property, intensive mass independent है, इसको मास को डिवाइड कर दिया गया। वहीं अगर मैं बोलूँगा एक तरह से कि एक हो गया मेरा डब्लू, बड़ा डब्लू, तो बड़ा डब्लू का मतलब कि 40 मान लेते हैं तो 40 किलो जूल बड़ा डब्लू, लेकिन जैसे मैं बोलूँगा कि 40 किलो जूल नहीं है, किलो जूल पर केजी है, इसका मतलब ये छोटा डब्लू है। क्यों? क्योंकि ये मेरा है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी और ये मेरा इंटेंसिव प्रॉपर्टी, क्योंकि मास को डिवाइड कर दिया। ये भी आपको समझना है। तो पर किलो हम लोग पर केजी के बेसिस में जज करते हैं, इसीलिए कभी कभार आपको किलो जूल केवल नजर नहीं आएगा, किलो जूल पर केजी रहेगा। तो work done, work done per unit mass के बेसिस में जज करेंगे। देखो बहुत ही छोटा छोटा चीज है ना, लेकिन बच्चे क्या होता है ना, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि जो बच्चे एक दो बार पढ़े भी है ना Mechanical Engineering, फिर भी इन सभी चीजों में गलती कर जाते हैं, है ना, क्योंकि इन सभी चीज को कभी कभार टीचर्स नहीं बताता है, उनको ये लगता है कि स्टूडेंट को इतना आता है, लेकिन कभी कभार इन सब के वजह से क्या होता है ना, बच्चे गलती कर जाते हैं, फिर समझ नहीं आता कि कहाँ गलती और क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो इसीलिए टाइम देना, इनिशियल में टाइम देना कोई बुराई बात नहीं है। एक कोई थ्योरी नहीं था सर जी स्लो पढ़ा रहे हैं, सर फास्ट पढ़ा रहे हैं। देखो अगर कोई फास्ट पढ़ाएगा तो एक घंटा का मान लो लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा, वही कोई स्लो पढ़ाएगा तो 60 के जगह में हो सकता है 70 मिनट लग जाए, 10-15 मिनट का गैप रहता है, अंतर रहता है, लेकिन हाँ आपका जो कॉन्सेप्ट बिल्डअप होता है ना वही काम आता है आगे। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक अगर आप समझ गए तो आप बढ़ते हैं आगे। देखो पावर के बारे में जो मैंने कहा था किलो जूल पर केजी यानी किलोवाट हो गया, और हॉर्स पावर भी मैंने कहा था, और आपको ये तो पता ही होगा कि 1 हॉर्स पावर इक्वल टू होता है 746 वाट। तो अगर वाट में कहा जाए तो 746 वाट, लेकिन अगर किलोवाट कहा जाए, किलो मीन्स क्या होता है 10 टू द पावर 3। तो यानी कि समझ लो अगर मैं बोल रहा हूं यहाँ पे कि 7 इतना वाट है, और जैसे मैं बोलता हूं कि किलोवाट, किलोवाट मतलब 10 टू द पावर 3, यानी कि यहाँ पे क्या करना पड़ेगा 746 में 10 टू द पावर 3 का डिवाइड, तो क्या हो जाएगा, जो तीन गो जितना जीरो रहता उतना पीछे चल जाता है, तो जीरो पॉइंट एक दो तीन सेवन फोर सिक्स किलो वाट आ जाएगा। क्लियर। अब बात करते हैं what is this sir definition of work.
In case of thermodynamics. तो according to thermodynamic society, thermodynamic society का जो ये डेफिनेशन है ना, ये थर्मोडायनेमिक सोसाइटी, सोसाइटी मतलब क्या होता है कि जो थर्मोडायनेमिक्स स्टडी किया साइंटिस्ट लोग, उसके अकॉर्डिंग ये डेफिनेशन को स्टैंडर्ड मान के चलता है। अदरवाइज आप जैसे समझोगे वो अलग बात है, लेकिन ये क्या बोलती है कि work is said to be done, काम तब किया जाएगा, फिर काम हो गया है इसको तब माना जाएगा जब बाय द सिस्टम, सिस्टम के द्वारा काम तब माना जाएगा if the sole effect on the thing to the external system can be equated to raise the weight. अब बोलेंगे सर ये क्या ही भारी वर्क डेफिनेशन बोल दिया, कुछ तो समझ नहीं आया। मैं आपको तोड़ तोड़ के समझाता हूं। क्या कहा गया पहले यहां से यहां तक कि सिस्टम के द्वारा काम तब माना जाएगा जब it's sole effect, sole effect मतलब कि सोल माना कंप्लीट इफेक्ट, इसका कंप्लीट इफेक्ट जो है ना वो एक्सटर्नल थिंग पे, यानी कि भाई सोल इफेक्ट मतलब सिस्टम का काम को तब माना जाएगा जब एक्सटर्नली मतलब सराउंडिंग में, सराउंडिंग में क्रॉस दी बाउंड्री, क्योंकि सराउंडिंग कब होगा, एक्सटर्नल कब होगा, जब सिस्टम क्रॉस करेगा तब, तो क्रॉस करेगा बाउंड्री में सिस्टम और वो इक्वल टू होगा मेरा रेज ऑफ वेट, यानी वेट कुछ उठाएगा। तो सिस्टम के द्वारा तब काम माना जाएगा बाहरी में जब इसके द्वारा कुछ वजन को उठाया गया है। अच्छा वजन को क्यों उठाएगा, इसका मतलब क्या है, ये इनडायरेक्टली आपको ये बोलना चाह रहा है ना कि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। कैसे सर, कि सपोज करो दिस इज माय सिस्टम, अब सिस्टम क्या, कोई इंजन ले लो, कोई छोटा सा मोटर है, ये समझ लो कि मोटर मेरा है, है ना, ये क्या है, मेरा मोटर है, दैट इज योर सिस्टम। अब बोलेंगे ये काम कर रहा है, तो मोटर को आप ऐसे घुमाओगे तो कोई काम नहीं, उसी मोटर को आप पंखा लगा दोगे तो पंखा चलेगा, तो देखो सर वर्क डन हो रहा, समझ गए मेरी बात की नहीं। आप कहीं भी लगा दोगे, बाइक वगैरह, छोटा छोटा कार वगैरह हम देखते हैं ना, मोटर लगा रहता है, वो क्या चाह आपका व्हील से कनेक्टेड रहता है, आता है तो वो उसको घुमाता है, तो लगता है हाँ भाई अब वर्क डन हुआ, समझ गए। तो ये क्या हुआ, एक्सटर्नली दिख रहा है ना, एक्सटर्नली क्या, अगर मैं क्या करता हूँ ये शाफ्ट को घुमाएगा, ऑब्वियसली होता है मोटर का शाफ्ट घूमता है, और मोटर के शाफ्ट में अगर मैं क्या करता एक रस्सी से बांध देता, रस्सी से बांध के एक वजन को लटका दिया, और जैसे शाफ्ट घूमेगा तो ये वेट धीरे धीरे जो नीचे था ना, नीचे से ऊपर की ओर जाएगा, तो उठ रहा, तो डिस्प्लेसमेंट हो रहा ना, पहले वजन यहाँ था, अब ये वजन यहाँ से यहाँ तक चल गया, तो यही डिस्प्लेसमेंट हुआ। और क्या जानते थे, work equal to in general force into displacement. तो फोर्स यानी जब ये सिस्टम मेरा चला, ये काम किया अपना मशीन, तो ये वजन को कुछ उठाया, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे मुझे देखने को मिला। क्या यहाँ वहां पे हुआ, यहाँ पे मेरे को डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो that's why it's called thermodynamic work according to thermodynamic society. Hello, क्या बोले सर? आ, अच्छा ठीक है सर, मैं देखता हूँ। जी जी जी, समझ गए यहाँ पे? उम्मीद करता हूं कि ये चीज जो है ना आपको समझ में आ गया होगा। बताइए यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? ये चीज क्लियर हो गया? ठीक है। सो सॉरी, एक इंपॉर्टेंट कॉल था इसीलिए मुझे उठाना पड़ा।
बताइए यहाँ तक चीजें क्लियर है? तो वही बात है कि डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे हो रहा है जब रेज इन वेट कर रहा है और फोर्स ये सिस्टम चला। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू थर्मोडायनेमिक सोसाइटी आप डिफाइन कर सकते हो कि what is thermodynamic work, what is thermodynamic work. बताइए समझ आया? आप लोग रिप्लाई अभी तक नहीं किए हैं, बताइए आप लोग समझ आया ना? Okay, understood, okay, thank you, thank you for your, for your reply, thank you so much. एक second, just a minute, just a minute, so sorry, एक थोड़ा सा आप रुकिएगा, एक सेकंड, एक second, so sorry, so sorry, आप लोगों का कमेंट थोड़ा दिख नहीं रहा, जस्ट अ मिनट, मुझे एक बार रिफ्रेश करने दीजिए, please please please, wait wait wait.
चलिए तो यहाँ पे हो गया। चलिए तो स्टार्ट आगे बढ़ते हैं देन, ठीक है। यहाँ तक अगर आप लोग समझ गए तो अब नाम मूव करते हैं आगे। अब बात करते हैं साइन कन्वेंशन के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? साइन कन्वेंशन के बारे में बात करते हैं। अब देखो क्या होता है कि वर्क डन आपका पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ये हम लोग जज करते हैं on the basis of work done by the system और work done on the system. अगर मैं बात करता हूँ कि दिस इज माई सिस्टम, ये मेरा क्या है, एक सिस्टम है, और एक सिस्टम में अगर क्या किया जाता है, work done by the system होता है, यानी कि ये सिस्टम काम कर रहा है, ये सिस्टम काम कर रहा है, तो क्या कहलाएगा, work done is by the system, और वो कहलाता है पॉजिटिव वर्क। वो क्या कहलाता है, पॉजिटिव वर्क मेरा कहलाता है, पॉजिटिव वर्क मेरा कहलाता है। क्लियर, पॉजिटिव वर्क कहलाता है। वहीं अगर बात करा जाए work done on the system, तो फिर ये हो जाता है मेरा नेगेटिव, यानी कि अगर सिस्टम पे काम हो रहा है तो फिर इसको हम लोग बोलते हैं नेगेटिव वर्क। फिर इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं नेगेटिव वर्क कहते हैं, नेगेटिव वर्क इसको हम लोग कहते हैं। क्लियर, तो ये चीज हो जाता है। जैसे कि अगर बात करते हैं अब मेरे ये मेरे आप मेरे को अगर ये चीज पूछोगे कि सर यहाँ पे मुझे पॉजिटिव वर्क का और नेगेटिव वर्क का एग्जांपल मेरे को बताओ, तो आप देख सकते हो सिंपल, जैसे कि आपका यहाँ पे है वॉशिंग मशीन या फिर आपका है कॉफी मग, तो कॉफी मग मनाया जा रहा है ना, यानी कि इन सब दोनों में क्या डिस्कस किया जा रहा है कि work done by the system, आप सिस्टम से काम आपको मिल रहा है, सिस्टम से वर्क आपको प्रोड्यूस किया जा रहा है, तो वर्क प्रोड्यूस डिवाइसेस लाइक आपका ये सब इंजन आ जाता है, ये वर्क प्रोड्यूस कर रहा है। वहीं अगर बात करेंगे नेगेटिव वर्क, वर्क कंज्यूमिंग, जैसे आप मान लो सेक करते हो तो आपका शरीर क्या कर रहा है, जब सेक कर रहा है ना, कोई शरबत वगैरह बना रहे हो या कोई कुछ भी कर रहे हो, तो आपका धीरे धीरे शरीर का एनर्जी लॉस होता है, तो आप थकते हो, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, नेगेटिव वर्क होता है, work done on the system हो जाता है, that is called your negative work, negative work आपका हो जाता है। जैसे पंप हो गया, कंप्रेसर हो गया, वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस हो गया, these all are my, these all are my negative work, these all are my negative work. समझ गए मेरी बात? चलिए, तो ये चीज आप लोग को यहाँ पे देखने को मिला। बताइए क्या ये समझ आया, क्या ये चीज आपको समझ आया? बताइए।
यस, क्लियर ना? Very good, very good, very good, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अब, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, आगे बढ़ता हूं और आगे हम लोग बात करते हैं। एक practical example sir, washing machine वाला एग्जांपल एक्सप्लेन कर दीजिए फिर से। बिल्कुल मैं कर देता हूं, बिल्कुल मैं कर देता हूं। देखो वॉशिंग मशीन वाला आपको समझा देता हूं, जैसे वॉशिंग मशीन है या कॉफी मेकर है, ये मैं क्यों बोल रहा हूं कि पॉजिटिव वर्क है, क्योंकि देखो यहां से ध्यान से, work is done by the system, काम कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे क्या किया है, इलेक्ट्रिसिटी, मान लो आप इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे देते हो तो वो एक तरह से आपने एनर्जी सप्लाई करा, तो एनर्जी सप्लाई करने के बाद ये काम आपको मिल रहा है, आपको पॉजिटिव वर्क मिल रहा है, इससे आप कपड़ा धो पा रहे हो। उसी तरह कॉफी में आपने यहाँ पे सिस्टम से क्या करा, इलेक्ट्रिसिटी आपको एनर्जी मिला, एनर्जी दिया गया, तब जाके कॉफी बना के आपको दे रहा है, तो that is your positive work, that is your positive work. तो ये दोनों से क्या मिला आपको, पॉजिटिव वर्क मिला। ये दोनों से क्या मिला आपको, पॉजिटिव वर्क मिला। क्लियर। और वहीं अगर बात करते हैं इसका नेगेटिव वर्क क्यों, क्योंकि आपके अंदर का एनर्जी जो है ना आप इसमें लगा रहे हो, तो दैट्स वाई नेगेटिव वर्क। आप एक दुकान जो खोलते हो, दुकान में क्या चाहते हो कि आप जितना पैसा लगाए उससे ज्यादा आपको मिले, ये नहीं कि पैसा लगाते जा रहे हो, लगाते जा रहे हो, लगाते जा रहे हो, आपको कुछ आउटपुट मिल ही नहीं रहा, तो नेगेटिव वर्क कहलाएगा। समझ गए है ना, समझ गए मेरी बात की नहीं? इस तरह से पॉजिटिव वर्क और आप देखना चाहते हो, जैसा आपका बाइक है, आप क्या करते हो वहां पे हीट डालते हो, यानी कि आपने फ्यूल डाला, फ्यूल कंबसन हुआ, फ्यूल कंबसन के बाद आपका बाइक चल पड़ा, तो आपको वर्क मिला पॉजिटिव वर्क। उस इंजन के द्वारा काम किया गया, उस इंजन के द्वारा काम किया गया, that is your positive work. उसी तरह अगर बात करते हैं on the system negative work का बात करता जा, किया जाता है, तो आप कोई भी इंजन ले लो, जैसे अगर मैं बात कर लेता हूँ क्या, जैसे कंप्रेसर, कंप्रेसर जो जैसे आप कहा गया पंप या कंप्रेसर, उसमें इलेक्ट्रिसिटी दिया जाता, कंज्यूम करता वो इलेक्ट्रिसिटी को, समझ गए, और वो अपने अंदर रखता, वो आउटपुट नहीं देता। पंप, पंप जो है ना।
वो आउटपुट आपका नहीं देता, वो नेगेटिव वर्क कहलाता है। या आप ऐसे समझना, ऐसे मत समझना कि सर इलेक्ट्रिसिटी मिल रहा है, इलेक्ट्रिसिटी से आपको क्या मिलता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक ही डिवाइस जैसा आपका रेफ्रिजरेटर रहता है ना, रेफ्रिजरेटर में आपका कंप्रेसर भी लगा रहता है इधर, और आपका यहाँ पे आपका एक्सपेंशन वाल्व भी लगा रहता है, ठीक है, दोनों लगा रहता है। तो एक मेरा पॉजिटिव आपका एक्सपेंशन भी करता है, वो पॉजिटिव वर्क करता है, और नेगेटिव, क्योंकि सिस्टम में क्या हो रहा है, है ना, इस सिस्टम में ये इलेक्ट्रिसिटी ले रहा है या वर्क आउटपुट ले रहा है, मेरा वर्क आउटपुट दे रहा है, समझ गए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। तो उम्मीद करता हूं कि सिंपल ज्यादा अंदर जाओगे तो it will be so confusing for you, है ना। तो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना आपको समझ आएगा। चलिए okay sir, now clear, very good, है ना। तो ज्यादा अंदर मत जाना, नहीं तो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होगा, क्योंकि अभी आप लोग सेकंड लॉ फर्स्ट लॉ नहीं पढ़े हो, तो ये सब जब पढ़ोगे ना तब जाके आपको ज्यादा क्लियरिटी मिलेगा, तब जाके आपको ज्यादा क्लियरिटी मिलेगा। चलिए इतना समझ गए, अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे कुछ ओवर वर्क के बारे में और कहा गया, जैसे पहला नंबर में कहा गया कि work is a boundary phenomena और इन ट्रांजिट, जो हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं कि वर्क क्या हो जाता है, वर्क मेरा एक बाउंड्री फेनोमिना होता है जो बाउंड्री को क्रॉस करता है या ट्रांजिट मोशन करते रहता है। अच्छा, इसके अलावा आपको यह भी पता है कि work can't be determined at a fix point. हम लोग वर्क को एक पॉइंट पे कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। It means work is not a point function. ये मेरा पॉइंट फंक्शन नहीं होता, ये क्या होता है, इट्स अ पाथ फंक्शन। जैसे कि एक पॉइंट मैंने बहुत अच्छे से समझा था कि एक से लेकर दो तक जा रहे हैं, ये पाथ आपका ए पाथ है, ए पाथ के थ्रू जा रहा है। यही पाथ को अगर मैं चेंज करता हूं, जैसे देखो ये मेरा ए पाथ था, अब इस पाथ को मैं बस ऊपर से चल गया, देखो यहाँ से ऊपर से चल गया बी पाथ के through, this is your B, ये मेरा बी है। तो अगर मैं बी का एरिया देखता हूं तो बी का एरिया ज्यादा बड़ा है, ए का एरिया यहाँ पे कम है। तो आप क्या देख रहे हो कि ए का जो एरिया है ना वो बहुत ही कम है और बी का जो एरिया है ना वो मेरा ज्यादा बड़ा है। बी का एरिया क्या है मेरा बड़ा है, ए का एरिया यहाँ पे कम है, ए का एरिया कम है, बी का एरिया यहाँ पे बड़ा है। तो ऑब्वियसली बात आप यहाँ पे देख सकते हो कि वर्क जो है ना वो पाथ फंक्शन है, एरिया पे डिपेंड कर रहा है कि छोटा है कि बड़ा है। और बहुत अच्छी तरह से मैं आपको समझाया था पहले भी, जब मैं आपको समझाया था work, heat, path function, point function, क्योंकि यहाँ पे देखो इस पॉइंट में मेरा प्रेशर आ सकता है, वॉल्यूम आ सकता है, लेकिन इस पॉइंट में हीट नहीं आ सकता, हीट नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि हीट आपका कंटिन्यूअस आते जाता है, आते जाता, आते जाता है। हीट ले रहा, वर्क कर रहा है, हीट ले रहा। आप देखो ना, आपका बाइक मान लो दो किलोमीटर या दस किलोमीटर आपने चलाया, तो आप थोड़ा ना ये बोल सकते हो कि सर मेरा ना पूरा का पूरा यहाँ पे इतना हीट लिया और काम कर दिया। नहीं, अपना तो वर्क को, हीट को और ना ही वर्क को एक पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं डिफाइन कर सकते। पता क्यों? जैसा आप ज्यादा एक्सीलेटर लिए, ज्यादा आपका फ्यूल लिया, काम किया, कम ले लिए तो कम हीट लिया, कम काम किया, हर जगह पे वेरी कर रहा है। तो एक पॉइंट पे आप डिफाइन ही नहीं कर सकते। दैट्स वाई ये पूरा का पूरा एरिया लिया जाता है। अब डिपेंड आ जाता है कि क्लोज सिस्टम या ओपन सिस्टम है। तो in case of close system, close मतलब जैसे कि आपका बाइक चला तो क्लोज सिस्टम है आपका, अंदर में सारा काम हो रहा है, तो वो क्या हो जाता है in case of close system. Close system का तो एग्जांपल आपको पता है, जहाँ पे मास क्या होता है, मास को हम लोग क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, एनर्जी मेरा आ सकता है जा सकता है, है ना, जैसे कप का ढका हुआ कप है ना, गर्मा गर्म चाय का, है ना, तो वो उस तरह का क्लोज सिस्टम। तो क्लोज सिस्टम के केस में आपको वॉल्यूम साइड में एरिया को कवर करता है, ध्यान देना जो मैं बोल रहा हूँ, वॉल्यूम साइड, ये मेरा है वॉल्यूम साइड, वॉल्यूम साइड। तो वॉल्यूम साइड में एक से दो आपने लिया और वॉल्यूम साइड में एरिया जो भी आपका निकलेगा वो देगा क्या, वर्क डन देगा। अभी केवल वर्क के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये आपको वर्क डन देगा। याद रखना कभी भी आप ये मत करना कि अगर आप क्या कर दोगे, ये आपका प्रेशर साइड है तो क्योंकि एक से दो के बीच में आपका प्रेशर साइड में भी तो कुछ एरिया आएगा, इस साइड में अगर आप एरिया निकालोगे तो वर्क आएगा, बिल्कुल आएगा वर्क, लेकिन पता है ये किसका वर्क आएगा, ये ओपन सिस्टम का वर्क आएगा, ये क्लोज सिस्टम का वर्क नहीं आएगा, जहाँ पे मास और एनर्जी दोनों आ जा सकता है। फिलहाल बात करें वर्क का, तो वर्क के केस में क्लोज सिस्टम के केस में याद रखना कि आपको इस साइड देगा, ये हो जाएगा किसके लिए, this is for your close system, और अगर मैं इधर बात करता हूं तो this is for your open system. या अलग कलर से मैं ओपन के लिए दिखा देता हूं ब्लैक वाला, तो this is for your open. Volume side में आपको क्या मिल जाता है, ओपन का वर्क डन मिलता है, ओपन सिस्टम का वर्क मिलता है, ओपन सिस्टम का। और ये मेरा क्लोज सिस्टम का रेड वाला जो है ना, वो किसका, मेरा क्लोज सिस्टम का वर्क हो जाता है। इस बात को ध्यान रखना है। और ये मेरा पाथ फंक्शन होता है। चलिए इतना अगर आप समझ गए तो अब कुछ और पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे कि इट, चलो ये तो समझ ही गए, it depend on the nature of the process, कि नेचर मेरा कैसा है, किस तरह से जा रहा है, ठीक है। अच्छा, it's not a point function, है ना, it's not a point function, it is, हाँ इसके अलावा इसको डेल से लिखा जाता है। डेल क्यों, कि जो भी पॉइंट फंक्शन होता है उसका पॉइंट पे डिपेंड करता है, इसलिए जो डिफरेंशिएशन लिखते हैं ना हम लोग, डिफरेंशिएट करते हैं, दो पॉइंट पे डिपेंड करता है, फाइनल माइनस इनिशियल। ये बेसिकली पी टू फाइनल है, P final minus P initial. तो इनिशियल फाइनल पॉइंट पे डिपेंड कर रहा है, जहां से स्टार्ट किया जहां तक गया खत्म खेल, बीच में कुछ नहीं। इनिशियल का पी वन वैल्यू और यहाँ पे आपका पी टू वैल्यू, यहाँ पे V one value V two value. लेकिन ये चूंकि पॉइंट पे डिपेंड नहीं करता इसलिए डी तो नहीं लिखते, तो किससे लिखते हैं, डेल से लिखते हैं, डेल डब्ल्यू से लिखते हैं। तो डेल डब्ल्यू इसको कहा जाता है इनएग्जैक्ट डिफरेंशिएशन, और जहां डी से उसको कहा जाता है एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन। प्रॉपर डिफरेंशिएशन हो सकता है, इसका प्रॉपर डिफरेंशिएशन नहीं हो सकता है। इसलिए वर्क जो होता है इसको या तो हम लोग लिखते हैं डेल डब्ल्यू ऐसे करके, या फिर डी से हम लोग कट कर देते हैं, तो ये या फिर ये, इन दोनों से दिखाया जाता है, है ना। Not shown by the D W, D W से कभी नहीं दिखाएंगे। और ना ही आप वर्क डन को ऐसे लिख सकते हो कि W two minus W one, ऐसे भी नहीं लिख सकते, ये भी आपका गलत हो जाएगा, राइट। तो वर्क जो होता है इस टाइप ऑफ एनर्जी हो जाता है। जो इंटरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये आप लोग समझे। और इंटरेक्शन कब, इंटरेक्शन में भी डिस्प्लेसमेंट होगा तब इंपॉर्टेंट होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा तब जाके वर्क को मानेंगे। तो वर्क ये टाइप ऑफ एनर्जी जिसके लिए आपका इंटरेक्शन इंपॉर्टेंट है, और इंटरेक्शन में भी उसका डिस्प्लेसमेंट बहुत होना चाहिए, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है होना, तब जाके उसको माना जाएगा कि हाँ ये वर्क मेरा। और ये पूरी तरह से देख सकते हो, जैसे ग्राफ देखो, ग्राफ में कहीं आपका इतना है वर्क, कभी ज्यादा हुआ, ज्यादा हिट दिया गया है, फिर आपका और कम हो गया कहीं पे, फिर और कम, जैसा बाइक चला रहे हो कहीं गड्ढा आ गया, नीचे हो गया, ज्यादा ले लिया आपने फ्यूल, हर जगह पे ये मेरा वेरी करेगा, तो वेरी करते रहता। तो ये पूरी तरह से देखो एक पॉइंट पे डिपेंड ही नहीं करता है, ये पूरी तरह से पाथ पे डिपेंड करता है।
Clear my point not? उम्मीद करता हूं कि यहां से आप लोग समझ गए होंगे what is your work, what is your work. Now अब बात करेंगे कुछ अलग टाइप ऑफ वर्क के बारे में, है ना, कुछ टाइप्स ऑफ वर्क के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं। कुछ ऐसे वर्क है जो आप लोग कभी ना कभी देखे होंगे या पढ़े होंगे, है ना, देखे होंगे तो वो अलग बात है, है ना, लेकिन आप जरूर ना कभी ना कभी पढ़े होंगे। और कुछ ऐसे वर्क मैं बताऊंगा जो आपके सब्जेक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि सबसे पहले वर्क आ जाता है मेरा इलेक्ट्रिकल वर्क। क्या आ जाता है मेरा? इलेक्ट्रिकल वर्क आ जाता है। What is sir electrical work? Electric work जैसे आप मान लो बल्ब जलाते हो तो बल्ब के लिए क्या आ जाता है, इधर से आपका आता है potential difference. Due to potential difference की वजह से आपका करंट फ्लो करता है। हर जगह पे डिफरेंस होना चाहिए। पानी क्यों आपका बहता है? हाइट की वजह से, हाइट डिफरेंट, ऊपर से नीचे। हवा क्यों बहता है? प्रेशर डिफरेंस की वजह से। और इसके अलावा बात करेंगे अगर बारिश भी होता तो बारिश भी होता है, वो क्यों होता है? बारिश के पीछे भी प्रेशर डिफरेंस होता है, क्योंकि आपका लैंड में क्या हो जाता है, हाई प्रेशर आपका बन जाता है, ठीक है, ये लो प्रेशर रीजन बन जाता है। क्यों? क्योंकि लैंड में बहुत सारा जो भी आपका जहां जहां पे पानी वगैरह आता, तालाब वगैरह, वहां से हीट के वजह से, इवोपरेशन के वजह से सारा उठ जाता, क्लाउड में चल जाता, तो प्रेशर लो हो जाता वहां पे। और जो आपका सी वगैरह रहता है वहां पे बनता है हाई प्रेशर। अब हवा जो चलता है वो हाई से लो की ओर चलता है, तो सारे हवा जो है ना वो कहाँ आता है, लैंड की ओर आता है। और क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा बादल रहता है, आपस में जब इधर से आकर आता तो टकराता दोनों, फिर बारिश होता है। तो हर एक चीज उसी तरह बात करेंगे। हीट, हीट, हीट क्यों ट्रेवल करता है? Due to temperature difference. जब तक मेरा टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होगा, जैसे ये हाई टेम्परेचर है, ये लो टेम्परेचर है, तब तक आपका हीट फ्लो नहीं करेगा, तब तक मेरा हीट फ्लो नहीं करेगा। तो डिफरेंस होना चाहिए। That's why यहाँ पे भी मैं बोल रहा हूँ ड्यू टू पोटेंशियल डिफरेंस आपका हीट ट्रेवल करता है। तो करंट मान लो सप्लाई हो रहा है ड्यू टू पोटेंशियल डिफरेंस, बीच में इसको रोकने के लिए कौन रहता है? रेजिस्टेंस। तो हम लोग इलेक्ट्रिक वर्क कैसे निकालेंगे? इलेक्ट्रिक वर्क सिंपल निकालते हैं वोल्टेज इंटू करंट करके, वोल्टेज इंटू करंट का। और समटाइम इसको टाइम के बेसिस में निकाला जाता है। तो अगर डेल्टी, जैसे कहा जाता है कि आपका वर्क जो हुआ है वो पर यूनिट टाइम कितना वर्क किया है, इलेक्ट्रिकल वर्क है ना, इतना समय पे कितना काम किया है, इलेक्ट्रिसिटी कितना काम किया है, तो आप निकालोगे क्या, voltage into time into time, sorry voltage into current into delta time difference, time, ये चीज हम लोग लेते हैं। तो यहां से हो सकता है आपका, ठीक है, जहां पे जो हम लोग वी है that is your potential difference, वही लिया गया यहाँ पे। ओके, ये चीज हो गया आपका इलेक्ट्रिक वर्क। फिर बात करते हैं मैकेनिकल वर्क। मैकेनिकल वर्क जहां पे फोर्स वगैरह अप्लाई किया जाता है, जो हम लोग, अ, बचपन से पढ़ते आते हैं ना कि कोई कूली लेके चल रहा है, कोई चीज को धक्का दियो तो चला, तो जहां पे भी मैकेनिकल मतलब जहां पे फोर्स वगैरह लग रहा है, जहां फोर्स लग रहा है ना, उस तरह का चीज को हम लोग उस तरह से जो वर्क निकालते हैं that is called your mechanical work. तो मैकेनिकल वर्क वही फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट है ना, तो F force into displacement DS. तो डीएस क्या हुआ, चेंज इन डिस्टेंस। तो जैसे मान लो ये मेरा बॉडी है, ये पहला जगह पे था, अब ये दूसरा जगह में पहुंच गया सेकंड प्लेस पे, तो यहाँ पे यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या हुआ, मेरा डिस्प्लेसमेंट हुआ, दिस इज योर डिस्प्लेसमेंट, तो दैट इज योर डिस्प्लेसमेंट। तो वर्क इक्वल टू क्या हो जाता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट आपका हो जाता है।
फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट आपका हो जाता है। तो work equal to F into D S. और ये इंटीग्रेशन वन से लेकर टू क्यों लिया जाता है? ये इसलिए दिया जाता है कि भाई अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट हम लोग ऐसे दिखाते हैं, लेकिन ये बात कर रहा कि देखो अब मैं आपको समझा रहा हूँ कि इंटीग्रेशन वन से लेकर टू क्यों लिखते हैं, है ना, क्यों लिखते हैं आपको समझ, समझना होता क्या है डियर कि ये जो आपका बॉडी है, ये बॉडी डायरेक्ट तो यहाँ तक नहीं पहुँच गया, डायरेक्ट यहाँ तक नहीं पहुँच गया, सेकंड सेकंड पोजीशन तक डायरेक्ट नहीं पहुँच, पहुँच गया, वो ग्रेजुअली जाता है, जैसे जैसे फोर्स आपका लगता है वैसे वैसे पहले यहाँ तक पहुँचा, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ तक, ऐसे करते करते यहाँ तक पहुँचता है। तो ग्रेजुअली जो बढ़ता है, इसीलिए हम लोग क्या लिखते हैं, एफ इंटू जो डीएस लिखते हैं वो वन से लेकर टू तक लिखते हैं। मानते हैं कि वन से लेकर टू तक जा रहा है, लेकिन हाँ ये ग्रेजुअली को भी दिखाता है कि धीरे धीरे आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ है। क्लियर? चलो तो यहाँ से निकल गया मेरा force into displacement mechanical work. बात करते हैं आगे। अब आपके सब्जेक्ट के लिए फिलहाल, फिलहाल अभी हम लोग को क्या पढ़ना है, क्योंकि बाउंड्री क्रॉस करना है, क्योंकि अभी हम लोग बात कर रहे हैं बाउंड्री वर्क के बारे में। ये this is your system, this is your surrounding. और मैंने क्या कहा कि ये सिस्टम से मेरा वर्क कब कहलाएगा, जब मेरा काम कब होगा, जब मैं मानूँगा कि बाउंड्री को, ये जो मेरा बाउंड्री है ना, ये बाउंड्री को जब मेरा क्रॉस करेगा। तो बाउंड्री वर्क मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सब्जेक्ट के लिए। जो आपको अलग अलग तरह का पिस्टन सिलेंडर का जो आपका इंजन चलता है ना, सारे के सारे देखते हो, ये सब में बाउंड्री वर्क ही देखने को मिलता है। ऑल टाइप ऑफ इंजन, जहाँ पे इंजन है वहाँ पे पिस्टन सिलेंडर का अरेंजमेंट है, फ्यूल देना पड़ता है जिसकी वजह से आपका कंबशन होता है, तो वो जो वर्क करता है वो that is your boundary work. अब चलो डिस्कस करते हैं कि what is your boundary work, समझना। अब बाउंड्री कैसे होता है सर, क्या वर्क है समझना। देखो दिस इज योर सिलेंडर, ये क्या है मेरा सिलेंडर है, जो मैं रेड कलर से समझा रहा हूँ, है ना, सिलेंडर है। सिलेंडर के अंदर मेरा क्या है, पिस्टन है। सिलेंडर के अंदर दिस इज योर पिस्टन। अब मुझे बार बार दिखाने का तो जरूरत नहीं है कि पिस्टन कैसा होता है, है ना। पिस्टन आप लोग को कई बार मैं दिखाया हूँ, फिर से चाहो तो एक बार मैं दिखा सकता हूँ कि दिस इज योर पिस्टन, ये है मेरा क्या piston, this is your connecting rod. तो ये आपका क्या, दिस इज योर सी आर है, connecting rod, C for connecting, R for rod. और ये मेरा पिस्टन, ये क्या है मेरा पिस्टन है, ये वाला पिस्टन है, ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये दिस इज माय पिस्टन। और ये मेरा किसी एक चीज में खोखला चीज में बंद रहता है, वही मेरा था सिलेंडर, उसी सिलेंडर के ऊपर ऊपर नीचे ऊपर नीचे करता है। और उसके अंदर फ्यूल वगैरह आता है, जब पेट्रोल इंजन है तो पेट्रोल आया और एयर आया, उसको कंप्रेस करता है, फिर आग लगता है, फिर इसको धक्का लेता है, नीचे आता है, एक्सपेंशन होता है, फिर एग्जॉस्ट होता है, फिर आपका इनलेट एग्जॉस्ट पोर्ट खुलता है और बाहर चल जाता है, इस तरह से काम करता है। खैर ये सब का बात तो आईसी इंजन का है, लेकिन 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 my point is, my point is कि how can you calculate the work in this, इसमें आप कैसे वर्क को कैलकुलेट करोगे। तो चलो पहले देखो, तो ये मान लो इसके अंदर क्या मेरा फ्यूल पड़ा हुआ है, जैसे एयर है और पेट्रोल है, ये दोनों का फ्यूल का मिक्सचर पड़ा हुआ है, this is your gas, this is your gas. अब क्या है कि ये आपका गैस क्या कर रहा है, इस पे प्रेशर अप्लाई कर रहा है, प्रेशर क्या कर रहा है यहाँ पे अप्लाई कर रहा है, प्रेशर अप्लाई कर रहा है। और दिस इज योर एरिया, This is your area. ये क्या हो जाता है, मेरा एरिया आ जाता है। तो ये मेरा एरिया हो गया, ये मेरा प्रेशर हो गया, और ये डिस्प्लेसमेंट क्या, अभी मान लो पिस्टन यहाँ पे है, लेकिन क्या होगा कि ये पिस्टन मेरा चल जाएगा यहाँ तक। पिस्टन कहाँ तक चल जाएगा आपका, यहाँ तक चल जाएगा, यहाँ तक चल जाएगा पिस्टन। ये भी तो हो सकता है पिस्टन आगे पीछे आगे पीछे जा रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्प्लेसमेंट होगा। इतना अगर आप समझ गए तो खेल खत्म। वाई? बिकॉज मुझे क्या पता है कि वर्क इक्वल टू होता है force into displacement dx, force into displacement dx आ जाता है, राइट। अच्छा, अब यहाँ पे अगर बात आ जाता है क्या मेरा फोर्स का, फोर्स कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो मुझे पता है सर, क्योंकि देखो यहाँ पे प्रेशर लग रहा, फोर्स तो लग नहीं रहा था सर, प्रेशर कैसे निकालेंगे, तो प्रेशर इक्वल टू होता है फोर्स अपॉन एरिया, होता है ना, बिल्कुल sir, pressure equal to force upon area. और मुझे क्या चाहिए, फोर्स चाहिए, तो यहाँ से मैं फोर्स नहीं निकाल सकता हूँ, प्रेशर इंटू एरिया करके बस। तो क्या कर देंगे यहाँ पे, pressure into area, force equal to आ गया, इंटू डीएक्स, इंटू क्या आ जाएगा मेरा डीएक्स यहाँ पे आ जाएगा। अब मेरे को ये बताओ कि सर यहाँ पे अगर एरिया तो एरिया है इंटू डीएक्स है, तो एरिया इंटू डीएक्स, और वॉल्यूम क्या होता है आपको पता, वॉल्यूम सर जी वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम एरिया इंटू लेंथ बोल सकते हैं, है ना, एरिया इंटू लेंथ को हम लोग वॉल्यूम कह सकते हैं। तो देखो ये this is your area A, और डीएक्स क्या, dx is nothing but the length, ये तो डीएक्स जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो तो लेंथ ही है, तो इसको मैं बिल्कुल लेंथ बोल सकता हूँ। तो यानी एरिया इंटू लेंथ को हम लोग वॉल्यूम बोल सकते हैं डीवी, और पहले से ही पी है तो पीडीवी। दैट्स वाई जो मेरा बाउंड्री वर्क होता है उसको कहा जाता है पीडीवी वर्क। और अब हम लोग जब भी मैं आपको बोलूँगा कि पीडीवी वर्क करा, पीडीवी वर्क करा, इट मींस वो मेरा बाउंड्री वर्क का बात करता है, बाउंड्री वर्क का मेरा बात करता है। और ऑब्वियसली बात है this is for close system, this is for close system. Close system बोले तो non flow work. Non flow क्यों? क्योंकि you know that in case of close system mass जो होता है वो मेरा फ्लो नहीं करता है, इसलिए नॉन फ्लो कहा गया है। लेकिन एनर्जी मेरा फ्लो करता है, एनर्जी फ्लो करता है, राइट। क्यों? क्योंकि देखो इसके अंदर का जो मास है, इसके अंदर का जो मास है, जो गैस है, वो गैस तो बाहर नहीं जा रहा है। अगर गैस बाहर जाएगा तो आपका जो बाइक है उसके अंदर का फ्यूल खत्म हो जाएगा, कुछ देर के बाद लीक कर जाएगा, तो लीकेज हो जाएगा, तो इंजन खराब है फिर। लेकिन हाँ ये जरूर है कि इसका एनर्जी जो है वो बाहर जा रहा है। क्यों एनर्जी बाहर जा रहा है? क्योंकि जब गर्म हो रहा है हीट, तो हीट कुछ देर के बाद मान लो इंजन को आप बंद कर दो, तो कुछ देर के बाद वो गर्म इंजन वो ठंडा हो जाता है, तो कहीं ना कहीं हीट बाहर गया ना सराउंडिंग में, तभी तो ठंडा हुआ। क्लियर? ठीक है। और वैसे भी जब चलता है तो हीट ही तो सप्लाई करते हैं हम लोग आगे, ठीक है। चलो, तो ये हो गया मेरा क्लोज सिस्टम का वर्क, पीडीवी वर्क। देखो यहाँ पे डेल से दिखा गया because it's a path function, और वन से टू आपको पता है, जैसे मैंने कहा चेंज होता है आपका, ये ग्रेजुअली चेंज होता है, ये चीज आपका आ गया। चलो इतना समझ गए। सेम चीज यहाँ पे समझा दिया गया कि ये देखो, और हाँ यहाँ पे देखो लिख दिया गया वर्क डन कैसे करें, एरिया अंडर दी कर्व, इस कर्व कौन सा कर्व, पीवी, पीवी, Area under the PV curve यहाँ पे लिखना और ज्यादा बेटर रहता, आप चाहो तो लिख लेना इसको एडिट करके, एरिया अंडर पीवी यानी कि प्रेशर वॉल्यूम डायग्राम का कर्व में, क्योंकि देखो ना आप बोलेंगे सर पीवी कर्व क्यों लेते हैं वर्क डन निकालने के लिए, क्योंकि देखो वर्क डन इक्वल टू क्या आया, प्रेशर और वॉल्यूम का चेंज, तो मुझे प्रेशर एंड वॉल्यूम का ही तो ग्राफ लेना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे प्रेशर एंड वॉल्यूम का ग्राफ लिया गया, प्रेशर एंड वॉल्यूम का ग्राफ लिया गया है, ठीक है, वॉल्यूम का ग्राफ इन दोनों का लिया गया है। फिर इसके बाद चेंज हो रहा, कुछ ना कुछ मेरा चेंज हो रहा, इसका किसका चेंज हो रहा, वॉल्यूम का चेंज हो रहा, तो वॉल्यूम का देखो एक से लेकर दो तक का चेंज है, तो एक से लेकर दो तक का चेंज यहाँ पे वॉल्यूम का दिया गया है बस। इसके अलावा क्या हो जाता है, area under the PV diagram, अच्छा यहाँ पे लिखा गया बाय द वे, मैं पूरा नहीं पढ़ा, area under curve in the PV diagram tracing on the volume side, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको और एक बार बताया था कि वॉल्यूम साइड में आपको निकालना है, प्रेशर साइड में नहीं, प्रेशर साइड में निकलेगा तो ओपन का हो जाएगा, है ना, जो कि हो जाता है वर्क डन इक्वल टू क्या, माइनस वीडीपी, और क्लोज के लिए हो जाता क्या, पीडीवी। तो ये जो होता है वर्क डन, ये हो जाता है आपके ओपन सिस्टम के लिए, ओपन सिस्टम के लिए ये वर्क डन होता है। और ये जो अभी मैंने बताया this is for close system, इसीलिए हम लोग और ओपन सिस्टम के लिए किधर आता है, प्रेशर साइड में, इधर अगर यही अगर प्रेशर ओपन के लिए निकालते ना तो ये एरिया को कवर करते हैं, लेकिन फिलहाल अभी हम लोग बात करें क्लोज का, इसलिए इस एरिया को हम लोग लेके चलेंगे। ये आपको समझना पड़ेगा, this is very very important. उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। चलिए, अगर आपको इतना क्लियर हो गया तो बढ़ते हैं अब आगे, बढ़ते हैं अब आगे, ठीक है, बढ़ते हैं हम आगे। अब बात करेंगे किसके, अच्छा इसके वो कुछ और चीजें जो आपको पता है वही चीज देख लो कि दिस इज योर प्रेशर और दिस इज योर वॉल्यूम। तो पीवी में आपको पता है ना कि इसका पाथ, पाथ फंक्शन, तो देखो एक से दो के बीच में अगर एरिया जैसे डबल हैच जो करा गया, जैसे रेड कलर से मैं कर रहा हूं, ये डबल हैचिंग है, और अगर मान लेते पाथ को मैं चेंज कर लेता हूं, पाथ को मैं ग्रीन कलर से दिखा देता हूं, अब मैं इधर से गया बी पाथ के थ्रू गया, तो इसका एरिया कितना कवर होगा, इतना बड़ा एरिया कवर होगा। तो मैं ये बिल्कुल नहीं बोल सकता हूं कि ये दोनों का एक आएगा, मतलब मैं ये नहीं सकता हूं कि डेल डब्ल्यू आपका one A two is equal to del W आपका वन टू बी के थ्रू, वन बी टू के थ्रू, क्योंकि दोनों का अलग अलग है, तो इट्स अ पाथ फंक्शन, इसलिए डेल से लिखते हैं, ये दोनों इक्वल नहीं होगा, मतलब इद-, ये वाला का अलग होगा और ऊपर वाले का अलग होगा। Clear, very nice. Repeat, Amarendra बोल रहे हैं रिपीट रिपीट सर, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल।
अच्छा अच्छा, ये पहले का था ना। रिपीट, क्या रिपीट करना है सर, क्या रिपीट करिए बताइए सर आप, क्या रिपीट आपके लिए कर दूं, क्या रिपीट, क्या आपको समझ नहीं आया वो चीज बताइए। ये समझ आया ना बाउंड्री वर्क क्या हो जाता, work equal to force into displacement. तो आप लोग को पता प्रेशर इक्वल टू होता फोर्स इंटू एरिया, है ना, pressure equal to force upon area. तो यहाँ से हम लोग फोर्स इक्वल टू निकाले pressure into area, pressure into area कर दिए इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो एरिया इंटू लेंथ आपका डीवी बन गया, तो पीडीवी आ गया। अब पीडीवी आपको वॉल्यूम साइड में निकालोगे तो आपको मिल जाएगा क्या, इन केस ऑफ, क्योंकि क्लोज सिस्टम क्यों है, क्योंकि यहाँ से गैस का जो मास है वो बाहर कहीं नहीं जा रहा, एनर्जी बाहर जाएगा, तो क्लोज सिस्टम, तो क्लोज सिस्टम के लिए इसको यूज करेंगे, यानी नॉन फ्लो के लिए, क्योंकि मास नहीं फ्लो कर रहा है इसलिए इसको नॉन फ्लो कहते हैं, क्योंकि मास मेरा फ्लो नहीं कर रहा है इसलिए इसको नॉन फ्लो कहते हैं। और ये मेरा वॉल्यूम साइड में पीवी डायग्राम को एरिया जो मुझे मिलता है, ये जो एरिया कवर करते हैं इससे हम लोग वर्क डन को कैलकुलेट कर सकते हैं। यानी कि कोई भी बोलेगा कि पीडीवी कैलकुलेट करके दिखाओ और आपको फॉर्मूला नहीं पता है, तो अगर आप बस इसका एरिया को कवर कर, एरिया निकाल लोगे ना मैथमेटिकल के तरीके से, जैसे यहाँ पे क्या करोगे, एक आपका रेक्टेंगल जैसा आ जाएगा, एक रेक्टेंगल जैसा आ जाएगा, तो इसका एरिया कवर निकाल लोगे तो ऑटोमेटिकली आपको मिल जाएगा कि वर्क डन कितना होगा। क्लियर? बताइए अमरिंदर, क्लियर हो गया आपको? आगे बढ़े। और यहाँ पे वही बात है कि अगर ये मैं यहाँ पे इस तरह समझा गया, अगर यहाँ नहीं समझ आ रहा, एक सेकंड, या ऐसे लिखा गया कि this is your P and V, this is your pressure volume, और मान लो वन से लेकर टू तक आ रहा है, ठीक है, वन से टू, ए से लेकर बी तक आ रहे हैं, तो ये इसका जो एरिया रहेगा ये रेड वाले का ये अलग होगा, यानी कि work done of one A two के थ्रू, और अगर मैं इधर से चल जाता हूँ बी पाथ के थ्रू चल जाता हूँ तो ये एरिया कुछ इतना मिलेगा। तो work done is equal to work done of क्या हम लोग लिख सकते हैं, वन और बी और टू, नहीं ये दोनों अलग होगा, ये इक्वल टू नहीं होगा, बस ये मैं कहा गया। बताइए चीजें, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को समझ गए होंगे। एक बार ये अमरिंदर बताइएगा। Okay dear, very nice, very good, very good, आप समझ गए हैं, बहुत अच्छी बात है। चलिए अब बढ़ते हैं fourth number of work, that is called your gravitational work. Gravity तो सबको पता है, गुरुत्वाकर्षण है ना, जैसे न्यूटन से भी पता चला कि कोई चीज नीचे क्यों गिरता है भाई, है ना, वहीं से ग्रेविटी का आपका हुआ है। तो कोई चीज नीचे अगर गिरता तो दैट इज कॉल्ड ग्रेविटी। अब मुझे यहां पे कैसे निकालेंगे वर्क डन, क्योंकि वर्क डन के लिए तो मुझे निकालना वही वाला चीज है, क्या, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट।
यही हम लोग को यूज करना, हम लोग को वर्क ही के लिए, क्योंकि वही पीडीबी चाहे तो आप बोल सकते हो। यहाँ जैसे पीडीबी ने बाउंड्री वर्क कहा ना, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के थ्रू ही हम लोग निकालेंगे। बट सर कैसे, हर जगह पे देखो ना, हम लोग तो वही किए है ना, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के फॉर्मूला निकाले थे, बाउंड्री वर्क बात करेंगे, यहाँ भी बात करें फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, वही बात है, यहाँ पे फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म पे आ जाता वोल्टेज इंटू करंट। लाओ नाउ यहाँ कैसे करेंगे, तो मुझे यहाँ पे देखो वर्क इक्वल टू एक होता है फोर्स, एक होता है मेरा डिस्प्लेसमेंट। तो मुझे एक बार फोर्स को निकालना पड़ेगा कि क्या आएगा और डिस्प्लेसमेंट को निकालना पड़ेगा क्या आएगा। तो जब ग्रेविटी का बात करते हैं तो ग्रेविटी में फोर्स क्या होता है, फोर्स इन जनरल हम लोग क्या जानते हैं, एक हो जाता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो ये लीनियर फोर्स होता है, लीनियर जो चलता है ना आगे पीछे ऊपर आगे पीछे आगे पीछे इस तरह लीनियरली, तो एक्सेलरेशन लेके चलते एक्सेलरेट कर रहा है, एक्सेलरेशन क्या हो जाता है त्वरण, और त्वरण क्या होता है चेंज इन वेलोसिटी, राइट, ये चीज। लेकिन जब मैं ऊपर नीचे का बात करता हूं तो एक जगह में बस जी आ जाता है, मास एम इंटू जी आ जाता है, F equal to Y, because ऊपर नीचे में ग्रेविटी वाला आ जाएगा ना, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में कन्वर्ट हो जाएगा, तो एम इंटू जी। तो, तो सर एफ तो मुझे पता चल गया, फोर्स मुझे पता चलेगा गया कि क्या लेंगे, ग्रेविटी फोर्स हम लोग लेंगे M into G, mass into gravity. ठीक है सर, इतना मेरे को पता चल गया। अब बढ़ते हैं आगे, अब बढ़ते हैं आगे, और डिस्प्लेसमेंट ये यहाँ से लेकर यहाँ तक मान लो ये एप्पल गिर रहा है, तो दिस इज योर डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट को मान लेते हैं यहाँ पे डीजेड मान लेते हैं, डिस्प्लेसमेंट डीजेड कर दिए, तो डिस्प्लेसमेंट मुझे पता चल गया, फोर्स मुझे पता चल गया, क्या निकल गया एमजी, तो बस खेल खत्म। Work equal to force into displacement, तो फोर्स के जगह में आ गया मेरा क्या, फोर्स के जगह में हम लोग क्या वैल्यू पुट करेंगे, इसके जगह वैल्यू पुट करेंगे हम लोग एम इंटू जी, और डिस्प्लेसमेंट के जगह में डीजेड, और इंटीग्रेशन तो लगाएँगे क्योंकि हम लोग इंटीग्रेशन लिखते हैं, work equal to F D X लिखते हैं, राइट। तो इंटीग्रेशन वन से लेकर टू, तो वही देखो F G force equal to, अच्छा यहाँ पे एफ जी, एफ जी, हाँ वही बात है, घुमा फिरा के मैं शॉर्ट थोड़ा लिया हूँ, यहाँ पे थोड़ा और लेंदी लिया हूँ कि F G force of gravity, फिर इसको वैल्यू पुट कर दी एम जी, और एम जी को बाहर मैं क्यों रखा हूँ, बिकॉज दिस इज कांस्टेंट, ये मेरा कांस्टेंट वैल्यू रहेगा, ग्रेविटी का वैल्यू कभी चेंज तो होगा नहीं, आपको भी पता है कि ग्रेविटी मेरा कांस्टेंट रहता है। और यूनिट मास हम लोग मान के चलते हैं तो मास भी आपका कांस्टेंट हो जाएगा, या फिर जो भी आपका एप्पल है उसका मास तो वेरी नहीं करेगा, उसका द्रव्यमान में कोई चेंज आएगा नहीं आएगा। हम लोग बोलेंगे सर इसका वजन घटता बढ़ता क्यों है, ये तो बच्चा वाला चीज है, क्योंकि वेट इक्वल टू जानते हैं हम लोग एम इंटू जी, तो वेट इक्वल टू भी एम इंटू जी जानते हैं, तो उस ग्रेविटी के चलते उसका वेट घटता बढ़ता है, इसलिए चंद्रमा में वन बाई सिक्स हो जाता है, मून में जाता है तो वन बाई सिक्स, ग्रेविटी उसका घट जाता है वन बाई सिक्स से, मास तो उतना ही रहता है, तो मास भी कांस्टेंट जी भी कांस्टेंट, तो एम जी को मैंने बाहर कर दिया इसीलिए, तो एम जी अगर बाहर हो गया, अब बारी आता है क्या वन टू टू, तो वन से टू आपका क्या होगा, दिस इज इक्वल डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है। अब ये डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू आप निकाल सकते हो Z two minus Z one, तो M G Z two minus M G Z one. अब यहाँ पे दिक्कत, दिक्कत नहीं, एक नया कॉन्सेप्ट क्या समझ आया कि अगर एम M J M G Z देखोगे और अपने आपको बोलूँगा दो तरह का एनर्जी होता है, अगर नॉर्मली देखते हैं तो एक हो जाता है मेरा क्या, काइनेटिक एनर्जी, एक होता है मेरा पोटेंशियल एनर्जी। और काइनेटिक एनर्जी क्या जाता है formula half M V square, और पोटेंशियल एनर्जी क्या आ जाता है एम जी जेड, या फिर रोजी एच भी लिखते हैं, लेकिन एम जी एक रोजी एच भी लिखते चलते हैं, M potential equal to rho g H. लेकिन रोजी एच कब बात करते हैं बताइए, जब फ्लूइड में बात करते हैं, फ्लूइड, फ्लूइड में डेंसिटी लेके चलते हैं तो हम लोग रोजी एच ले चलते हैं। लेकिन फिलहाल अभी कोई मास के बारे में डिस्कस कर रहे थे हम लोग एम जी एच लेंगे या एम जी जो भी डिस्प्लेसमेंट लेंगे, जेड डिस्प्लेसमेंट लेते हैं तो जेड मान लेते हैं यहाँ पे, है ना, एम जी डी लेते हैं, एम जी कुछ भी लेते हैं, एच लेते हैं, एम जी एच लेते हैं, तो डिस्प्लेसमेंट एच बताता है, तो एच के जगह में जेड हो गया। तो क्या नजर आई, तो मेरा सर पोटेंशियल एनर्जी है, तो इन्हीं पोटेंशियल एनर्जी का चेंज आ जाएगा यहाँ पे, potential energy second minus potential energy initial minus final, final minus initial, यानी कि जो ग्रेविटेशनल वर्क में हम लोग वर्क निकालते हैं वो मेरा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होता है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होता है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। अब बढ़ते हैं आगे, फिफ्थ नंबर का work, that is called your acceleration work. अभी निकाले ग्रेविटी वर्क, ग्रेविटी ऊपर नीचे वाला वर्क निकाल लिए, कोई चीज ऊपर से नीचे गिर रहा तब निकालिए। अब बात करते हैं एक्सेलरेशन का, जैसे कि जो आपका ऊपर नीचे नहीं जा रहा, दाएँ बाएँ आगे पीछे, है ना, इस तरह का चीजें हो रहा है। अब देखो यहाँ पे, अब फिर से बात आ जाता है मेरा क्या, वर्क इक्वल टू निकालना मुझे फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो ये कहाँ से निकल जाएगा मेरा फोर्स, फोर्स कैसे निकलेगा फोर्स, तो फोर्स इक्वल टू क्या आ जाएगा बताइए, तो फोर्स इक्वल टू हो जाएगा मेरा क्या, जो भी वही बात है कि m इंटू ए, इस बार m इंटू जी लिए थे यहाँ पे, मास इंटू ग्रेविटी, यहाँ पे मास इंटू एक्सेलरेशन लेंगे तो m इंटू ए आ जाएगा, ds आ जाएगा, इंटीग्रेशन लगा देंगे वन से टू, एम ए फिर से बाहर कर देंगे तो एम ए मेरा बाहर आ गया, ds चेंज इन आपका डिस्प्लेसमेंट, तो चेंज इन डिस्प्लेसमेंट करेंगे, देखो यहाँ पूरा लिख दिया गया work equal to M A into D S. अच्छा यहाँ पे कुछ और चेंजेस करेंगे, चलो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे यहाँ से देख लेना, एम इंटू डी एस कर दिए, M into M A into D S कर दिए। अच्छा ये डी एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट मेरा है। और एक आपको पता है, ये भी पता है कि एक्सेलरेशन जो होता है, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होता है, चेंज इन वेलोसिटी, क्या होता है, वेलोसिटी अपॉन टाइम, यही तो होता है, चेंज इन वेलोसिटी आता है। अच्छा और वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी होता है sir change in distance, change in distance, है ना, चेंज इन डिस्टेंस होता है, यानी कि displacement upon time, displacement upon time आपको पता है ना। अच्छा ये भी पता होना चाहिए कि स्पीड में, और मैं एकदम छोटा छोटा चीज भी बताते ही चलूँगा, वेलोसिटी में क्या अंतर है। स्पीड होता है मेरा स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी, और वेलोसिटी मेरा होता है वेक्टर क्वांटिटी। अब आप बोलेंगे सर ये स्केलर वेक्टर क्या होता है, तो स्केलर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होता है जिसमें केवल और केवल आपको मैग्नीट्यूड का जरूरत पड़ता है, जैसे कि आपका टाइम आ जाता है, है ना, मास आ जाता है, ये सब में, क्योंकि आपको क्या बोला, चार बज रहा, पाँच बज रहा, दस बज रहा, आप सिर्फ मैग्नीट्यूड बोले, वैल्यू, मैग्नीट्यूड माने वैल्यू। लेकिन जब वेक्टर का बात आता है तो मैग्नीट्यूड के साथ साथ आपको डायरेक्शन का भी जरूरत पड़ता है, ये दोनों को दोनों चाहिए। जैसे मैग्नीट्यूड, जैसे फोर्स अप्लाई कर रहे हो तो आप इस, इस वाले कोई एक हमारा मास है जो पाँच केजी का, इसको आपने फोर्स अप्लाई करा टेन न्यूटन का, तो फोर्स के साथ साथ किस डायरेक्शन पे लेके चलना है। जैसे आपने कुली को कहा कि मेरा ये ट्रेन का बोगी है, इस आपके फोर्थ बोगी में आपको सामान को रखना है और बेचारा ये जाके यहाँ ले गया, इस जगह पे जाके अपना सामान रख दिया, तो आप उसको पैसा तो नहीं दोगे, उल्टा आपको डांटोगे, आप उसको डांटोगे, तुम कहाँ जाके छोड़ के आ गए मेरा सामान, है ना। क्यों? क्योंकि आपने देखो बेचारा काम तो किया, फोर्स अप्लाई किया उसको उठा के ले जाने में, या फिर कोई बैग को इस तरह करके ट्रॉली के में ले जाके, लेकिन उसने फोर्स अप्लाई करा, लेकिन फोर्स का उसको डायरेक्शन नहीं पता था। तो आपको बोलना कि डायरेक्शन आप मान लो थैला यहाँ पे है तो इस डायरेक्शन में जाना तब जाके मिलेगा, ऐसा नहीं उधर उधर चल जाना, तो आपको डायरेक्शन ही बताना पड़ेगा। जैसे कार खड़ा है और आप कार को बोल दिए कि इस कार को मुझे आगे ले जाना है, कोई पीछे धकेल दिया और पीछे में कोई गाड़ी खड़ा, आपका एक्सीडेंट हो जाएगा, लग जाएगा, बम्पर वम्पर टूट टाट जाएगा, है ना। तो आपको यहाँ पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि फोर्स अप्लाई करो लेकिन किस डायरेक्शन में करो, that's why force is a vector quantity. उसी तरह वेलोसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी आता है। मैं ये बताना चाह रहा था कि स्पीड मेरा क्यों होता है स्केलर क्वांटिटी और वेलोसिटी क्यों होता है वेक्टर क्वांटिटी, क्योंकि स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाता है। वहीं अगर वेलोसिटी की बात करेंगे तो ये होता है मेरा डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट मतलब होता है विस्थापन, क्या होता है मेरा विस्थापन, और डिस्टेंस माने होता है दूरी। अब दूरी क्या होता है, कोई ए से लेकर बी तक अगर जा रहा है तो ए से लेकर बी तक ऐसे करके जाए, वैसे करके जाए, ऐसे करके जाए, ऐसे सब का सब दूरी कहलाएगा। ये अगर मैं इसको पाथ मान लेता हूं कि ये पाथ मेरा वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये चारों का चारों दूरी कहलाएगा, सब दूरी कहलाएगा। लेकिन जब मैं विस्थापन का बात करूंगा, डिस्प्लेसमेंट का, तो डिस्प्लेसमेंट होता है shortest distance between the two point, मतलब इसके बीच में सबसे सटीक जो रास्ता होगा ना, सबसे कम दूरी होगा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, विस्थापन कहेंगे। तो ये ऑटोमेटिकली मेरा वेक्टर क्वांटिटी होगा। क्यों? क्योंकि अब आपको दूरी तो तय करना है, ये भी देखना कि किस डायरेक्शन में जाएंगे, क्योंकि मुझे जल्दी पहुंचना है, तो आपको डायरेक्शन भी पता करना पड़ेगा। तो इट्स अ वेक्टर क्वांटिटी। क्योंकि मेरा डिस्प्लेसमेंट होता है वेक्टर क्वांटिटी, है ना, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है मेरा वेक्टर क्वांटिटी होता है, इसलिए ऑटोमेटिकली मेरा वेलोसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी आ जाता है। और चूंकि मेरा डिस्टेंस होता है स्केलर क्वांटिटी, इसलिए स्पीड भी हो जाता है स्केलर क्वांटिटी, है ना। ये मैं क्यों बताया, क्योंकि यहाँ पे मैंने जब बोला ना कि एक्सेलरेशन इक्वल टू होता है change in velocity, velocity upon time, और वेलोसिटी इक्वल टू होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, यानी चेंज डिस्प्लेसमेंट मैंने कहा, डिस्टेंस नहीं, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो यहां से आप निकाल सकते हो डीएस इक्वल टू, तो डीएस इक्वल टू क्या निकल जाएगा, v इंटू dt, तो डीएस इक्वल टू क्या आ जाएगा, v इंटू dt। तो इसी डीएस के जगह में v इंटू dt को वैल्यू को पुट कर दिया है, तो v इंटू dt को वैल्यू पुट कर दिया, और जैसे v इंटू dt को वैल्यू को पुट कर दिए हैं, अब यहाँ पे देख सकते हो कि एक्सेलरेशन इक्वल टू तो मुझे पता है चेंज इन वेलोसिटी है ना, वेलोसिटी अपॉन टाइम, तो change in velocity upon change in time यह भी कर सकते हो, तो डीवी अपॉन dt। तो देखो डीवी के जगह में यहाँ पर डीवी अपॉन dt आ गया एक्सेलरेशन के जगह में, और आपका डीएस के जगह में वीडीटी आ गया। तो इन तीनों को मिला के ये आपका बन गया m dv dt into v dt, है ना, यहाँ इतना आ गया। अब जितना ये आ गया, अब क्या करेंगे, कुछ नहीं, यहाँ देख सकते हो dt और dt मेरा कट जाएगा, तो बचेगा ओनली क्या, m, m v dv, m v dv। Mass को यूनिट मास लेके चलेंगे, मास बाहर आ जाएगा, v इंटू डीवी अंदर। अब यहाँ पे डीवी जो है ना upper limit and lower limit value put कर देंगे। अच्छा यहाँ पे इंटीग्रेशन भी तो करेंगे, तो आपको पता है वन का क्या आ जाता है, यहाँ पे अगर बात करेंगे एक्स का, एक्स का इंटीग्रेशन तो आ जाता है x square by two. Integration जानते।
होंगे आप लोग एक्स डी एक्स अगर करेंगे तो, है ना। तो यहाँ पे v का क्या जाएगा, we square upon two और upper limit minus lower limit, और अपर लिमिट लगाओ यहाँ पे तो आ जाएगा v two square by two minus half, क्योंकि हाफ को बाहर कर दिए, वन बाई टू को बाहर कर दिए, तो हाफ एम ये अब अंदर क्यों बच गया, देखो इसको मैं थोड़ा शॉर्ट कर दिया, अगर लॉन्ग में कर दूं तो क्या आ जाएगा, एम बाई टू कर दूंगा और अंदर में क्या बचेगा, ओनली we का होल स्क्वायर का अपर लिमिट लोअर लिमिट। तो इसको करेंगे क्या, M by two upper limit यानी कि we to का स्क्वायर और minus M by two lower limit यानी कि we one का स्क्वायर। तो यही आपका लिखा गया half into M V two minus V one. अब देखो अभी मैंने क्या बताया था सिर्फ जस्ट पहले कि आपका जो ग्रेविटेशनल वर्क है वो मेरा पोटेंशियल एनर्जी के बराबर है। अब देखो काइनेटिक एनर्जी क्या था, हाफ एम we square, और देखो ये हाफ एम we square में ना हाफ एम we square का चेंज, देखिए काइनेटिक एनर्जी का चेंज। तो याद रखना है कि ग्रेविटी वर्क जो होता है, है ना, क्या जो मेरा ग्रेविटी वर्क होता है ये वर्क होता है चेंज इन पोटेंशियल वर्क, है ना, चेंज इन डीपी में अगर कर देता हूं चेंज इन पोटेंशियल वर्क है। और एक्सेलरेशन जो वर्क होता है ये होता है चेंज इन डी से चेंज में दिखा रहा हूं, चेंज इन काइनेटिक वर्क। इन सभी बात को ध्यान रखना है। चलिए इतना अगर आप समझ गए तो last but not the least that is called your shaft work. Shaft जब वो घूमता है कोई शाफ्ट तो उसके वजह से कितना वर्क करता है, है ना, शाफ्ट वर्क कोई घूमता तो कितना वर्क करता है उसके बारे में। तो हम लोग इसको टॉर्क से निकालते हैं, है ना, और टॉर्क इक्वल टू क्या आ जाता है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस या फिर फोर्स इनटू डिस्टेंस हम लोग लेके चलते हैं, F into T R, F into R, ठीक है, एफ इंटू आर। देखो घुमा फिरा के इसका भी मुझे निकालना वर्क ही, और work equal to force into displacement. तो मुझे यहाँ पे पहले पता करना पड़ेगा ना कि फोर्स कैसे निकालेंगे, मुझे ये तो निकालना पड़ेगा फोर्स। तो टॉर्क इक्वल टू पहले निकालना पड़ेगा कि टॉर्क इक्वल टू क्या था, फोर्स इंटू डिस्टेंस। तो यहाँ से एफ इक्वल टू निकल जाएगा क्या मेरा टी अपॉन आर. तो देखो यहाँ से फोर्स मेरे को पता चल गया पहला चीज। अब डिस्प्लेसमेंट चाहिए, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, घूमता है, तो घूमता है यानी टू पाई आर, और जब आरपीएम मिलेंगे तो एन बाई सिक्सटी कर देंगे, है ना, एन बाई सिक्सटी, सिक्सटी से हम लोग डिवाइड कर देंगे मिनट में लाने के लिए, क्योंकि हम लोग आरपीएम में रेवोल्यूशन पर मिनट में ला रहे हैं। तो यानी कुल मिला के क्या आ जाएगा, एफ, एफ के जगह में क्या करेंगे हम लोग पुट कर देंगे टी बाई आर, तो टी बाई आर आ गया, और डीएस के जगह two pi R N by sixty, जो आप लोग लेके भी चलते हो कई बारी, जो हम लोग लेते हैं डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू रोटेशनल जब करते हैं तो two pi N by sixty लेके चलते हैं आरपीएम में, तो two pi N by sixty upon T by R, R से आर यहाँ पे खत्म हो जाएगा, तो क्या मुझे मिलेगा, यहाँ मिल जाएगा मुझे, अ, two pi N T divide by sixty, two pi N T divide by sixty, और ये हो गया वर्क डन अपॉन टाइम। और ये वर्क डन अपॉन टाइम क्यों लिया, क्योंकि टाइम को लेके चले हैं, और समटाइम अगर टाइम को नहीं लेके चलना तब क्या करेंगे, तो डीएस इक्वल टू ओनली आपको टू पाई आर लेना, एन बाई सिक्सटी नहीं लेना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिंपल आ जाएगा टी आर आर कट जाएगा यहाँ पे, तो आपका बचेगा two pi T. Work done equal to क्या निकल जाएगा मेरा, टू पाई टी। बताइए, तो यहाँ पे मैंने आप लोग को सभी तरह का वर्क के बारे में समझा दिया, जितने तरह का वर्क होता है वो सारे के सारे हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लिए। चलिए बताइए, क्या यहाँ तक और चीजें क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि आप लोग को सारे चीजें समझ में आया होगा। एक बार आप लोग कमेंट करके बताइए कि यस सर क्लियर है, आगे बढ़ता हूं मैं।
अच्छा एक सेकंड, एक, एक मेरा वर्क बचा हुआ है तो उसको भी डिस्कस कर लेता हूं मैं। स्प्रिंग वर्क, स्प्रिंग वर्क बचा हुआ है। स्प्रिंग वर्क क्या होता है, जैसे मान लो ये स्प्रिंग आपका है, स्प्रिंग है और कोई मास अगर इसके ऊपर हम लोग लटका देंगे ना तो क्या होता है, ऊपर जाता तो होगा कंप्रेशन, नीचे आ जाता तो हो जाता मेरा स्ट्रेच, ऊपर नीचे आते जाते रहता, आते जाता रहता, राइट, जिसके वजह से वो डिस्प्लेसमेंट करता है। तो ये भी तो कहीं ना कहीं वर्क कर रहा कि फोर्स, ये जो मास लगा रहा कहीं ना कहीं फोर्स लगा रहा, तब जाकर उसका डिस्प्लेसमेंट कुछ हो रहा है। तो यहां से भी हम लोग वर्क को कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका कैसे कैलकुलेट करोगे, तो एक तो आपका इसके बीच का जो आपका जो डिस्प्लेसमेंट होता है ना, इसको डिफ्लेक्शन हम लोग बोलते हैं, उसको हम लोग स्टिफनेस से निकालते हैं। अलग अलग स्प्रिंग का अलग अलग तरह का स्टिफनेस होता है। तो यहां भी हम लोग को क्या चाहिए, वर्क चाहिए, जो कि होगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब फोर्स कैसे निकालेंगे, तो फोर्स हो जाता है मेरा क्या, जो भी इसका होता है स्टिफनेस इंटू जो डिफ्लेक्शन होगा वो चीज से निकालते हैं वर्क, है ना, ये चीज से निकाल लिया। और डिस्प्लेसमेंट को डीएक्स मान लेते हैं, तो सिंपल के एक्स इंटू डीएक्स कर दिए, है ना, force into displacement K X into dx. और वही फिर से बात है, के को बाहर कर दो और एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो S square by two, upper limit और लोअर लिमिट, तो आ जाता है ये वाला चीज। That is your work done in case of spring work, work done in case of spring work. And this is the last work you have to study. Shaft work फिर से, शाफ्ट वर्क मैंने क्या कहा, देखो शाफ्ट वर्क को ऐसे समझ लेना ना, जैसे घर का दरवाजा आपका होता है ना, इस तरह से ऐसे रहता है ना आपका, ऐसे मान लो आपका क्या है, गेट है, ऐसा कुछ। गेट को जब आप मान लो ये दिस इज योर गेट है, है ना, ये आपका गेट है और लगा हुआ है, इसको अगर आप क्या करते हो, ऐसे खोलते हो लगाते हो, खोलते लगाते हो, वो हम लोग टॉर्क से फाइंड आउट करते हैं, है ना। तो उससे हम लोग टॉर्क फाइंड आउट करते हैं। टॉर्क इक्वल टू क्या है, कितना आपने फोर्स अप्लाई करा और कितना वो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, तो एफ इंटू डी एक्स से निकालते हैं। और यहां से मेरे को फोर्स पता चला है क्या, T upon R, torque upon R, ठीक है। यहां से मुझे पता चला फोर्स के बारे में, तो मुझे चूंकि निकालना work equal to force into displacement ना, तो यहां से मुझे पता चल गया टी अपॉन आर, फोर्स पता चल गया, और डिस्प्लेसमेंट को मैं के लिए, अब डिस्प्लेसमेंट कैसे पता चलेंगे, वो चूंकि रोटेट कर रहा ना, रोटेट कर रहा है, है ना, तो टू पाई आर पूरा ले लेंगे, पूरा जो पेरीमीटर हो जाता पेरीमीटर किसी का निकालेंगे, कैसे, टू पाई आर से निकालेंगे, है ना। तो यहां से आपका ये चीज आ गया, और एन बाई सिक्सटी क्योंकि आरपीएम में लेंगे, आरपीएम रेवोल्यूशन पर मिनट में लेंगे, तो उसके लिए क्या करता है, सेकंड से डिवाइड कर लेते हैं हम लोग, है ना। तो अगर आर में है, जैसे मान ले किस तरह हम लोग लेंगे कि एक कोई आपका एक मिनट है, तो एक मिनट को अगर आपको क्या करना, सेकंड में कन्वर्ट करना, तो क्या करोगे बताओ, एक मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करोगे तो क्या करोगे बताओ, एक मिनट बराबर क्या होता है, सिक्सटी सेकंड हो जाता है, होता है कि नहीं, बिल्कुल सर होता है, एक मिनट बराबर सिक्सटी सेकंड। और वहीं आपने अगर सेकंड को, सेकंड को आप लोगों को क्या करना, मिनट में करना है तो, तो सिक्सटी डिवाइड करेंगे ना, सेम चीज करा गया, क्योंकि आरपीएम में ले रहे हैं तो सिक्सटी से डिवाइड करके इसको आरपीएम में कन्वर्ट कर दिए, यानी डिवाइड बाय सिक्सटी, है ना, इसको डिवाइड बाय सिक्सटी, तो ये खत्म हो जाएगा, तो सिक्सटी सेकंड बराबर एक मिनट हो गया, मैं सिक्सटी डिवाइड कर दिया, वही किया गया, वही किया गया।
और अगर ये चीज मान लो आरपीएम में नहीं लेना है तो देखो डायरेक्ट हम लोग टू पाई आर का टू पाई आर ही लिए हैं, बस उसको वैल्यू पुट कर दिए। समझ गए? सुलभ शक्ति समझ आया आपको? बताइए मुझे एक बारी। चलो बताइए, क्लियर हो गया आप लोग को डियर? चलिए, तो उम्मीद करता हूं यहाँ तक आप लोग को सारे चीज समझ में आ गया है। तो हम लोग इतना रखते हैं, ठीक है, फिर हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोग का कल नेक्स्ट। मैं सोचा था आगे थोड़ा इसके बारे में डिस्कस कर दूंगा, universal gas constant versus characteristic gas constant. एक आपका यहाँ पे एक आता है जो बहुत ही कंफ्यूजन होता है ना कि कहाँ पे मेरा PV equal to MRT लेंगे और कहाँ पे PV equal to NRT लेते हैं, और कि कब आपका हो जाता है यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, कब हो जाता है आर और कब हो जाता है are you, मतलब इन दोनों में से कहाँ पे मेरा आर जो है वो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है और कहाँ पे मेरा कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट होता है। दोनों आर आर रहता है, आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन एक में आपका आर जो रहता है ना पीवी इक्वल टू एमआरटी में, वो आपका आइडियल गैस कांस्टेंट में, तो जनरलाइज आपका कैरेक्टरिस्टिक गैस कांस्टेंट हो जाता है, और एनआरटी में अगर बात करा जाए तो यूनिवर्सल हो जाता है। अब ये कैसे और कैसे इस, इनसे ये कन्वर्ट हुआ, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। सर स्प्रिंग में क्या बोल रहे हैं सर, स्प्रिंग में चेंज इन स्टिफनेस भी मेंशन कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, चेंज इन स्टिफनेस भी यहाँ पे हम लोग मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। स्टिफनेस नहीं, चेंज नहीं, जैसे एक का निकाला गया नहीं, दो में लेके चलो, यहाँ पे कोई एक का आप निकालोगे तो के लेके चलोगे, के लेके चलोगे, ठीक है, ठीक है, एकदम एकदम पीडीएफ आपको जल्दी से मिल जाएगा, डोंट वरी, पीडीएफ में जल्दी ही आपको तुरंत अभी मैं अपलो-, आपका अपलोड करवा दूंगा। तो thank you so much dear student, कल हम लोग इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, और इस टॉपिक ही नहीं इसके आगे भी मैं बताऊंगा आप लोग को, है ना, इस टॉपिक के आप आगे भी, जैसे आपका वर्क के बारे में भी हम लोग देखेंगे, हीट के बारे में भी बताएंगे। तो कल ये टॉपिक के साथ साथ आपको हीट भी बताया जाएगा, है ना, थर्मोडायनेमिक हीट क्या होता है, क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, और उसके अलावा हीट एंड वर्क में क्या डिफरेंस होता है, इसके बारे में समझाएंगे, क्योंकि दोनों का दोनों पाथ फंक्शन होता है, आपको पता है।
दोनों का दोनों जो है ट्रांजिट हो जाता है। लेकिन दोनों में सिमिलरिटीज क्या है? सिमिलरिटी चलो तो हो गया, डिफरेंस क्या वो आपको कल पता चलेगा। तो कल के वीडियो के लिए वेट करिएगा, कल हम लोग फिर से लाइव मिलेंगे और काफी इंपॉर्टेंट आपका सेशन कल होने वाला है। तो dear student, bye bye and good night to all of you. कल मिलते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, thank you so much for you watching.